विश्लेषक Sanjay Rana भी बने हुए। संजय जी, आपकी तरफ मैं रुख कर रहा हूं, थोड़ा आखिर में आया हूं। धनंजय जी कह रहे थे अकेले हैं, उनको बताइए जरा आप अकेले नहीं हैं, हमने आपको भी रखा है। राइट विंग को आप फुल डिफेंड करते हैं, पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं लेकिन राइट विंग को फुल डिफेंड करते हैं। ये जो india alliance का गठबंधन बन रहा है, ये कहा जा रहा है कि 2024 में कड़ी टक्कर होने जा रही है, लेकिन फॉर्मूले अभी तय नहीं है, चेहरे अभी तय नहीं है और बीजेपी तेज रफ्तार से आगे चल रही है मुद्दों को लेकर और उसको लेकर।
रवि, आपने एक प्रोमो जब चलाया था कार्यक्रम की शुरुआत में, कुछ बड़ा आज होने वाला है। ऐसे ही बड़ा तो जून में हुआ था, जुलाई में भी हुआ था, अगस्त सितंबर में हुआ था, दिसंबर में हुआ था और सात तारीख को भी होने वाला था। और देखते हैं क्या बड़ा होता है। देखिए, आपकी परीक्षा होने वाली है, सपोज सपोज कर लीजिए नब्बे दिन बाद परीक्षा होने वाली है, लेकिन उसकी तैयारी आप नहीं कर रहे हो, आप यात्रा की तैयारी कर रहे हो। अरे आपको यात्रा निकालनी है तो बस पूछता हूं भाई, मणिपुर से क्यों? आप उस प्रदेश से क्यों नहीं निकालते जहां पे सबसे पहले सूरज की रोशनी पहुंचती है, वो है अरुणाचल प्रदेश। वहां से आपने निकालती क्यों? कहीं ना कहीं किसी को नाराजगी हो जाती है। हम आते हैं मुख्य प्रश्न पे कि भाई ये india alliance का, देखिए अलायंस बनाना कोई आप बोल सकते हो, लेकिन उसके लिए काम करने के लिए कुछ होना चाहिए। बोलने के india alliance के संयोजक की जरूरत नहीं, क्यों नहीं है? कोई भी प्रोजेक्ट बनाते हो, कोई भी काम करते हो, कोई भी कंपनी होती है, उसमें एक लीडर होता है या एक कोऑर्डिनेटर होता है जो कोऑर्डिनेट करता है इतने लोगों के बीच में। ये बताइए, mamata banerjee अगर कांग्रेस को क्यों औचित्य देंगी या कांग्रेस को क्यों महत्व देंगी? भाई कांग्रेस का वोट परसेंटेज तो पांच दशमलव six percent, six seven percent हो जाए वेस्ट बंगाल में। अगर तिरालीस में पांच ऐड कर लेंगे तो भी वो जीत रही है, नहीं ऐड करते हैं तो भी वो जीत रही है, तो उनको औचित्य नहीं हो जाता। जहां तक समाजवादी पार्टी की बात, देखिए समाजवादी पार्टी दो हज़ार बारह के बाद हारती चली आ रही है। देखिए उत्तर प्रदेश में सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी है, लेकिन इनके पास एजेंडे की कमी हो गई है। जब तक एजेंडा नहीं होगा तब तक आप नैरेटिव सेट नहीं कर सकते हो। जब भी मैं किसी वक्ता का सुन रहे थे कि उनके पर आर्म ट्विस्टिंग का पावर नहीं है, ऐसा क्यों नहीं है? भाई ये बताइए कि आज के दिन में कांग्रेस के पास उत्तर प्रदेश में क्या है? छह प्रतिशत वोट बैंक है, लेकिन क्या है? क्या आर्म ट्विस्टिंग कर सकते हैं? क्या अखिलेश जी को ला सकते हैं? जहां तक बिना अगर अखिलेश
नहीं, लेकिन लेकिन कांग्रेस जो है वो अपना एजेंडा साफ करना चाह रही है कि मणिपुर में कानून व्यवस्था बीजेपी कायम नहीं कर पाई, आप उन्हें इजाजत नहीं दे रहे, आप बीजेपी जो है उन्हें इजाजत नहीं दे रही है वहां से यात्रा शुरू करने की, एजेंडा साफ करने नहीं दे रहे आप,
नहीं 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 ये बताइए आप देखिए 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 एक रवि रवि जी बहुत बड़ी बात है। आप ये बताइए, आपकी परीक्षा परीक्षा की तैयारी करोगे, यात्रा की तैयारी करोगे? आप देखिए 2024 सारे लोगों के लिए, चाहे पक्ष हो विपक्ष, दोनों के लिए बहुत महत्वपूर्ण इलेक्शन है, महत्वपूर्ण परीक्षा है। लेकिन इस परीक्षा की तैयारी को छोड़ करके आप यात्रा कर रहे हो, और यात्रा मणिपुर से क्यों कर रहे हो? मैं तो प्रश्न उठा रहा हूं, आप उस, उस प्रदेश से क्यों नहीं करते हो जहां
क्योंकि क्योंकि वहां पे जो हुआ है, वहां पे जो हुआ है वो पूरे देश ने देखा है।
हाँ देखा, देश ने देखा, आपने दो महिलाओं को दिखाया, लेकिन दस महिलाओं के साथ जो बलात्कार में तई समाज के साथ हुआ उनका नहीं दिखाया। पचहत्तर हजार लोग विस्थापित हो गए, उनका नहीं दिखाया। दस प्रतिशत जगह पे तकरीबन साठ प्रतिशत लोग, लोग रहते हैं, वो आपने नहीं दिखाया। ये बताइए, जो आदेश हुआ था जिसपे सारा बवाल हुआ था, कोई सरकार ने दिया था? वो तो हाई कोर्ट ने दिया था। आपको अगर लताड़ लगानी है तो हाई कोर्ट क्यों नहीं जा रहे हो? लेकिन सारी चीज सरकार पे कर देते।
नहीं, लेकिन विपक्ष विपक्ष को वहाँ जाने से रोक क्यों रहे हैं आप?
विपक्ष को किसने रोका है? मान्यवर रवि जी अरे जो ये देखिए, यात्रा अगर ना इजाज़त होती तो कश्मीर कैसे चले जाते Rahul गांधी साहब, और वहां कैसे चले जाते।
नहीं, इजाज़त नहीं दी है वहाँ यात्रा की।
लेकिन कुछ चीजें संवेदनशील होती है, इनकी सुरक्षा बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है, तो सुरक्षा को देखते हुए कोई घटना ना घट जाए इसलिए सरकार कभी-कभी बोलती है आप यात्रा इस तरह न करके इस तरह कीजिए, लेकिन कोई किसी को कहीं जाने से हमें लगता देश में कहीं कोई किसी को रोक सकता है।
हाँ। ठीक है।
एक जमाना हुआ करता था हम कश्मीर में ला अपना तिरंगा नहीं फहरा पाते थे, लेकिन आज वो जमाना बदल चुका है, वहां तिरंगा ही फैलता है।
ठीक है ठीक है ठीक है।
तो समय बदल चुका है और समय को बदलना चाहिए।
और समय मेरे पास, माफ़ चाहूँगा, समय मेरे पास खत्म हो गया, लेकिन एक जमाना यह भी था कि अडवाणी जी ने यात्रा शुरू की थी और जिसपे आज की राजनीति शुरू हो गई है लोकसभा दो।